वेल्कम टो लाइट केर हाई मैं हूं कंजे नवसी और आज हम आपको बताएंगे गोरापन और सुन्दर्ता की कुछ उपाएं दोस्तों ये तो आपने सुना ही होगा कि ब्यूटी इस ओल अबाउट हेल्दी एंड ब्लॉइंग इस्किल कई पार ऐसा होता है कि हमारे अच्छी ना होने की कारण हम खुद को एक शल में बंद कर लेते हैं हमारे सेल्फ कॉंफिडेंस में कमी आ जाती है और कहीं ना कहीं हम एक अजीब सा पील करने लगते हैं हमारी हमारी सुन्दर्ता में एक ग्रहण सा लग जाता है तो दोस्तों आज इसी का उपाय लेकर मैं आ अपयोग एकदम बंद कर लें अब करें जरूर करें लेकिन अपनी तोचा का खयाल आप अपने खाने से भी रख सकते हैं इवेन मैं यह कहना जाओंगी कि आप संतुलित और निट्रिशियस खाना लें समय पर जोई एक्सराइस करें और साथ ही साथ अपनी तोचा का खयाल तो चलिए आज हम बात करते हैं सुन्दर और स्वस्त तोचा पाने के उपाय हैं उसके लिए आपको बहुत महगा ट्रीट्मेंट कराने की जरूरत नहीं है इस पालेने की जरूरत नहीं है आप बस अपने घर में मुझूद चीजों का अच्छे से इस्तमाल करें और देखे की सकिन ग्यूईक कैसे हो जाती है कुछ ही दिनों के अदर एक बालती थंडे पानी में दो नीवों का रस मिलाकर रोजाने में नहाने से आप की सखर्ण निखर्दी आवले के मुरब्बे के रोजाना सेवल से आपकी तोचा निखरती है। दोस्तों जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि चाय और कॉफी से परहेज करें। आप गाजर का जूस ले सकते हैं। उससे आपकी तोचा निखरती है। हर रोज खाना खाने के बाद आप सौफ का हैं। इससे तोचा में निखा राता हैं। क्योंकि ये खून को सांप करता है। जैसा कि आप सभी को पता हैं कि टमाटर का जूस पीने से आपकी बॉड़ी में चितने भी टॉक्सिंस होते हैं वो निकल जाते हैं। और आपकी बॉड़ी डिटॉक्सिपाई हो जाते हैं। और दोस्तु इन सब के अलावा बहुत सारे उप्टर ऐसे हैं जो कि आप घर में ही बना सकते हैं। और उनका उपयोग करने से आपकी तोचा ग्लोईंग और चमकदार हो जाते हैं। जिसे आपको लोगों के कॉंप्लिमेंट्स भी मिलते हैं। तो पहला है हल्दी का पैक। हल्दी में आप ताजी मलाई, दूद और बेसन मिला ले। और इसका मिश्रल बनाकर 10 मिनट तक चहरे से लेकर गले तक लगाए। और 10 मिनट बाद इसे दूले। इससे चहरा लिखर जाते हैं। बादाम और हनी का इसक्रब। दस बादाम को पानी में भिबो दें। और सुबा उठकर इसे खुर्दरा भीज ले। इसमें हनी मिलाकर अपने चहरे को इसक्रब करें। और इसक्रब के बाद इसे ठंडे पानी से धोले। आपकी इसक्रब काफी चमकदार हो जाती है। चंदन का पैक। चंदन के पाउडर में एक चमच नीबू का रस मिला ले। और साथ ही साथ उसमें टमाटर का भी रस मिला ले। और पर अपने चहरे पर लगाए। इससे आपका चहरा ना सर्फ गोरा होता है बलकि गोरा होने के साथ साथ उसके पिंपल्स भी काहर को चाते है। केसर का पैक। दही या मलाई में केसर को मिलाकर उसका पेस बनाकर चहरे पर मलें और सूखने के बाद उसे धोले। पैक मसूर की दाल को पीस कर इसमें कच्छा दूद अंडे की जर्टी और निवो मिला ले इस पेस को चहरे पर लगाएं और इस पेस को चहरे पर लगाने के बाद धोले इससे आपकी तोचा खिली-खिली नजर आती है बेसन का उप्ते दो चमच बेसन में एक चमच सर्चों का देल और थोड़ा से दूद मिलाकर पूरे शरी पर लगाएं और इसको रगड़ रगड़ कर नहा लें इससे आपकी तोचा मुलायम और गोरी हो जाते हैं इन सब के साथ ये भी जरूरी है कि आप कुछ बातों का ध्यान रखें जैसे कि विटामिन सी विटामिन सी हमारे रो इसके साथ ही कूरापन और सुन्दर्टापन ये हमारा स्पेशल रिडियो यही समापत होता है इसी तरह से घरे लून उसके जानने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें लाइफ केर चैनल का मकसित बड़ी से बड़ी बीमारी को दूर करना और छोटी से छोटी कि बीमारी को पास ना आने देना है थाइंक यू टेक केर वेलकम टू लाइफ कियर हाई आम कंचन अबसी और आज हम बात करेंगे दालचीनी और शहर से होने वाले फाइदों के बारे में आप सबको तो पता ही होगा कि दालचीनी को कुई नोथ स्पाइस कहते हैं यानि मसा यह गुड़ भी पाइजाते हैं तो आया बात करते हैं डालचीनी से होने वाले पाइदे के बारे में